डियर चिल्ड्रंस, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel Study With Dular में। बच्चों, तुलसीदास को आप लोग जरूर जानते होंगे। ये श्री राम के बहुत बड़े भक्त थे। उनके बारे में बहुत सारी रचनाएं इन्होंने लिखा है और उन्हीं की रचनाओं में से एक छोटा सा अंश यहाँ पे दिया हुआ है। तो आइए हम लोग देखते हैं ये कौन सा चैप्टर है। ये है चैप्टर 5। ये क्लास 5 का हिंदी बुक है, उसी में से दिया हुआ है। चैप्टर का नाम है Tulsi Ke Ram. तो आइए हम लोग इसको पढ़ना शुरू करते हैं। अवधेश के द्वारे सकारे गई, सुत गोद के भूपति ले निकसे। अवलोकी हो सोच विमोचन को, ठगी सी रही जे ना ठगे धिक से। यह लाइन श्री तुलसीदास जी ने लिखा है और वे बतला रहे हैं कि एक महिला जो दशरथ जी के यहाँ उनके घर गई थी और जब वो देखती है श्री राम जी को बाल रूप में तो इतनी सुंदर देखती है कि वह अपनी आंखों पे वो विश्वास नहीं करती है और वही बात को अपने एक दूसरी सखी से, अपनी दूसरी सहेली से बतलाती है। तो उसी विषय में लिखा हुआ है, अवधेश के द्वारे सकारे गई। तो इसका अर्थ है कि मैं सुबह सुबह राजा दशरथ जी के घर गई थी, उसी समय महाराज अपने पुत्र राम को गोदी में लेकर बाहर निकले। भूपति ले निकसे, गोदी में श्री राम को बाहर लेके निकलते हैं। जैसे ही उस सुंदर बालक को मैं देखती हूँ अवाक रह जाती हूँ। अवलोकी ही सोच विमोचन को अवाक रह जाती हूँ और उनकी सुंदरता ऐसी है कि कोई भी अपने दुख दर्द को भी भूल जाए। इस प्रकार से श्री राम की सुंदरता है। ठगी सी रही जे ना ठगे धिक से, उनकी सुंदरता पर कोई भी मोहित हो जाएगा, जो मोहित ना हो उस पर धिक्कार है। कहने का मतलब है कि ऐसा कभी हो ही नहीं सकता कि कोई उसे देखकर मोहित ना हो। तुलसी मनोरंजन रंजित अंजन, नयन सुखंजन जातक से, सजनी शशि में समशील उभे, नवनील सरोरुह से विकसे। आगे बतला रहे हैं तुलसीदास जी के अनुसार राम की आंखें इतनी सुंदर है, बिल्कुल खंजन पक्षी के बच्चे जैसा। खंजन पक्षी क्या है ये तो मुझे भी पता नहीं, संभवतः हो सकता है कि खंजन पक्षी बहुत सुंदर हो, उनके बच्चे की जो आंख है बहुत सुंदर होती होगी। हो सकता है कि खंजन पक्षी अब विलुप्त हो गया हो। अगर आप में से किसी को खंजन पक्षी के बारे में पता है तो आप लोग कमेंट करके ज़रूर बतलाएं। वो बोल रही है सजनी मतलब सखी कि है सखी, उनकी आंखें ऐसा मोहक लगता है मानो चांद में एक समान दो नील कमल खिलाए हों। इस तरह से वो बतला रही हैं। तन की दुती श्याम सरोरुह, लोचन कंज की मंजुलताई हरे, अति सुंदर सोहत धुरी भरे, छवि भूरी अनंग की दूरी धरे।
उनके शरीर की चमक नील कमल की तरह है। उनकी आंखों की सुंदरता के सामने कमल की सुंदरता फीकी पड़ जाती है। जब उनके शरीर में धूल लगा होता है उस समय भी वे अति सुंदर दिखते हैं। हम लोग अभी भी देखते हैं कि छोटे बच्चे जब धूल में बेसुध होकर खेलते हैं और उनका शरीर धूल से भर जाता है, पूरे शरीर में धूल लग जाता है, तब भी वे छोटे बच्चे अति सुंदर दिखाई देते हैं। इसके अलावा आप लोगों को पता होगा जब श्री कृष्ण का जन्म हुआ था और वे जब बहुत छोटे थे तो वो भी अपने मित्रों के साथ धूल में खेला करते थे और तो और कभी-कभी वे मिट्टी भी खा लिया करते थे और उनकी माँ यशोदा मैया उनको डांटती थी। उसी प्रकार श्री राम भी धूल में खेलते हैं और अति सुंदर जान पड़ते हैं। वे इतने सुंदर लगते हैं कि कामदेव की सुंदरता भी उनके सामने कम लगने लगती है। दमके दतियाँ दूती दामनी ज्यों, किलके कल बाल विनोद करें, अवधेश के बालक चारी सदा तुलसी मन मंदिर में विहरे। बचपन में जब हंसते थे बोलते थे तो उनकी दांत बिजली की तरह चमकती थी और किलक किलक कर मनोहर बाल लीलाएं करते थे। तुलसीदास जी कहते हैं राजा दशरथ के ये चारों पुत्र उनके मन मंदिर में सदा बस जाएं, उनके मन मंदिर में विहार करें, वे उन्हीं लोगों के ख्यालों में रम जाएं। कबहूँ शशि मांगत आरी करें, कबहूँ प्रतिबिंब निहारी डरे, कबहूँ करताल बजाई के नाचत मातु सबे मन मोद भरे। राम जी कभी चांद को मांगने की हठ कर बैठते, जैसे कि छोटे बच्चे किसी चीज़ के लिए जिद पकड़ लेते हैं, वैसे ही राम जी चांद को पाने के लिए जिद पर अड़ जाते थे। कभी अपनी परछाई को देखकर डर जाते थे, कभी ताली बजा बजा कर नाचने लगते। उनकी सभी माताएं श्री राम के तीन माँ कौशल्या, कैकेयी और सुमित्रा थी। राम कौशल्या के पुत्र थे, तो उनकी तीनों माँ उनको नाचते हुए देखकर सबके हृदय आनंद से भर जाते थे। कबहू ऋषियाई कहें दृढ़ के, पुनि लेत सोई जेहि लागी अरे, अवधेश के बालक चारी सदा तुलसी मन मंदिर में विहरे। कभी किसी चीज़ के लिए दृढ़तापूर्वक हट कर बैठते और जब तक उसे पा नहीं लेते तब तक वे मानते नहीं थे। अंत में तुलसीदास जी फिर वही बात दोहराते हैं कि अवधेश के चारों पुत्र सदा उनके मन मंदिर में विहार करें, उनके मन में बस जाएं। तो यहाँ पे यह पोयम समाप्त हो जाता है। आइए देखते हैं इसमें क्या क्वेश्चंस दिए हुए हैं। इस चैप्टर में काफ़ी सारा शब्दार्थ दिया हुआ है, आप इसको पढ़ लेंगे क्योंकि पोयम में आम भाषा यूज नहीं किया जाता है, उसमें जिस तरह का लैंग्वेज होता है उसे समझना थोड़ा मुश्किल होता है, इसीलिए इतने सारे शब्दार्थ दिए हुए हैं, आप लोग इसको पढ़कर याद कर लेंगे। दो नंबर में कविता का अर्थ बतला दिया गया है। यहाँ पे पूरी कविता का अर्थ नहीं है, इसीलिए मैंने कविता को पढ़कर उसके पूरे कविता को अर्थ बतला दिया है। आप उसको एक दो बार देखने से आपको समझ में आ जाएगा। और आइए देखते हैं इसमें आगे और क्या क्वेश्चन है। तीन नंबर में पर्यायवाची शब्द दिया हुआ है, जैसे सुत हो गया, सुत का यहाँ पे पुत्र, तनय, बेटा, लड़का, आत्मज, इस तरह से दिया हुआ है।
आप इसको पढ़कर याद कर लेंगे। और 4 नंबर में इस चैप्टर का मुख्य क्वेश्चन दिया हुआ है। तो आइए मैं आप लोगों को इसका आंसर बना के दिखाता हूँ। ये है चैप्टर 5 का क्वेश्चन आंसर। क्वेश्चन नंबर 4, सोचे और बताएं। अवधेश किसे कहा गया है? अवधेश राजा दशरथ को कहा गया है। अवधेश के 4 बालक कौन-कौन हैं? अवधेश के 4 बालक हैं राम, लक्ष्मण, भरत और शत्रुघ्न। सखी ने प्रातः अवधेश के द्वार पर क्या देखा? सखी ने प्रातः अवधेश के द्वार पर देखा कि राजा दशरथ अपने पुत्र राम को गोदी में लेकर बाहर निकल रहे हैं। बालक राम अति सुंदर और मनमोहक हैं। राम के तन की कांति कैसी है? बालक राम के तन की कांति नील कमल के समान है। यह कांति नील कमल की सुंदरता से बढ़कर है। किलकने पर दांत किस रूप में चमकते हैं? किलकने पर दांत बिजली की तरह चमकते हैं। भक्त तुलसीदास की क्या इच्छा है? भक्त तुलसीदास की इच्छा है कि अवधेश के चारों पुत्र उनके मन रूपी मंदिर में विहार करें। बालक राम क्या मांगते हैं? कभी-कभी बालक राम चांद मांगने की हट कर बैठते हैं। माताएं क्यों प्रसन्न होती हैं? कभी-कभी बालक राम ताली बजा बजाकर नाचने लगते हैं, यह देखकर माताएं प्रसन्न होती हैं। राम की माताओं के नाम बताएं। राम की माताओं के नाम हैं कौशल्या, कैकेयी और सुमित्रा। यहाँ पर यह चैप्टर पूरी तरह समाप्त हो जाता है। अगर हमारे इस वीडियो से आपको थोड़ा भी पढ़ाई में मदद मिलता है तो आप हमारे इस वीडियो को एक लाइक जरूर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और इसके अगले चैप्टर को पढ़ने के लिए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलेंगे। तो आइए हम लोग नेक्स्ट वीडियो में चलते हैं।